सभी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों का अपने all India anganwadi news channel की आज शाम सात बजे की सच्ची खबरों में स्वागत है। भाइयों बहनों, आपको अवगत कराना चाहेंगे कि आज एक ऐसी खबर सामने आई है जिसको देख करके काफ़ी बहनों को अपने भी शोषण के दिन याद आ जाएंगे। दरअसल आंगनबाड़ी बहनों से हजार रुपए की वसूली करने और ड्राई राशन में भी कई तरह से जो है भ्रष्टाचारी से जुड़े हुए बहनों ने आरोप लगाए हैं कि अधिकारियों के द्वारा उनको किस तरीके से दिक्कतों का सामना करना पड़ता है और यहाँ पर लूट खसूट मची हुई है। तो आइए देखते हैं विभागीय अधिकारियों के द्वारा किस तरीके से ड्राई राशन में लूट खसूट की जा रही है और उसके अलावा हजार रुपया प्रति केंद्र भी लिया जा रहा है। कहाँ का मामला है, क्या है पूरा, आइए बढ़ते हैं। सबसे पहले बता दें कि उत्तर प्रदेश के जो है यहाँ पर बहराइच जिले का मामला है और आपकी जो जिलाध्यक्ष है सुनीता आर्या, उन्होंने ये एक लेटर निदेशक बाल विकास सेवा पुष्टाहार तृतीय तल इंदिरा भवन लखनऊ के लिए, मुख्य विकास अधिकारी महोदय बहराइच के लिए, जिला कार्यक्रम अधिकारी महोदय बहराइच के लिए, इनके लिए ये लेटर लिखा है और इसको जो दिया है वो श्रीमान जिला अधिकारी महोदय बहराइच को सौंपा है। सत्रह जुलाई को अभी अभी दिया है, जिसमें उन्होंने कहा कि बाल विकास परियोजना में व्यापक भ्रष्टाचार व संविदा लिपिक राजू चंद्र इनके द्वारा महिला आंगनबाड़ियों के साथ में अभद्रता के संबंध में है। तो इस तरीके से यहां पर आरोप लगाए जा रहे हैं। विभाग का काम है इस मामले में जांच कराई जाए। ऑल इंडिया इस उद्देश्य के साथ आपको यहां दिखा रहा है और अवगत करा रहा है कि कई बहनों की ये समस्याएं हैं और ऐसे में विभाग यहां पर जांच करे और उसके बाद उचित कार्रवाई करे। इसमें लिखा गया है कि महोदय, वर्तमान समय में बाल विकास परियोजना में व्यापक पैमाने पर भ्रष्टाचार व शोषण किया जा रहा है, जिसकी कई शिकायत लिखित रूप से कई बार जिला कार्यक्रम अधिकारी को दिया गया, किंतु कोई कार्रवाई नहीं हुई। दिनांक 9 जून 2023 को डीपीओ के द्वारा संघ के साथ में वार्ता की गई, जिससे कई बिंदुओं पर सहमति बनी। जिला कार्यक्रम अधिकारी के द्वारा 30 जून तक कार्रवाई करने को कहा गया, परंतु अभी तक किसी भी समस्या का ना समाधान हुआ, ना ही कोई कार्रवाई की गई। महोदय, वर्तमान समय में मिहिरपुरवा में जमकर लूट खसूट हो रही है, केंद्रों पर पुष्टाहार पहुंच नहीं रहा है। बीच में सीडीपीओ, सुपरवाइजर, लिपिक ये मिलकर के क्या कर रहे हैं, खा रहे हैं। इस संबंध में मुख्य सेविका द्वारा जिला कार्यक्रम अधिकारी को लिखित शिकायत की गई थी, जिसके क्रम में जिला कार्यक्रम अधिकारी ने कमेटी बैठाया, किंतु लीपा पोती करके खत्म कर दिया गया। इसी तरह अक्टूबर से लेकर जनवरी तक किशोरियों को मिलने वाला पूरा का पूरा ड्राई राशन केंद्रों पर ना भेजकर बेच दिया गया। इसकी भी जांच नहीं कराई गई। पूछने पर कहते हैं कि जिला कार्यक्रम अधिकारी के कहने पर बेचकर पैसे दे दिया गया। जिला कार्यक्रम अधिकारी द्वारा शिकायत के बाद भी कोई कार्रवाई ना करना इस बात की पुष्टि करता है कि बात में सत्यता है। मिहिरपुरवा में तैनात लिपिक राजू चंद्र जो संविदा पर हैं और कार्यकर्तियों के साथ में अभद्रता करना व अश्लील बातें करना, इसकी शिकायत कई बार की गई। इसके द्वारा पहले भी इसी तरह हरकत करके नवाबगंज और तजवापुर व शिवपुर परियोजना में की गई, किंतु हस्तांतरण के अलावा कोई कार्रवाई इसके खिलाफ नहीं की गई। महोदय, चित्तौरा के सीडीपीओ शिवशरण सैनी को मिहिरपुरवा का अतिरिक्त प्रभार दिया गया है, जबकि चित्तौरा से मिहिरपुरवा की दूरी 70 किलोमीटर है। मिहिरपुरवा परियोजना 60 किलोमीटर परिक्षेत्र में फैली है। इनके द्वारा चित्तौरा में ड्राई राशन में काफी खेल किया गया है। समूह से मिलकर के काफी मात्रा में ड्राई राशन बेच दिया गया। आप देख सकते हैं, समूह से मिलकर काफी मात्रा में ड्राई राशन बेच दिया गया। कुछ केंद्रों पर राशन भी नहीं पहुंचता। अगर डीआई से और आंगनबाड़ी के रजिस्टर से मिलान किया जाए तो बहुत बड़ा घोटाला सामने आएगा। मिहिरपुरवा में डीआई के अनुसार राशन नहीं दिया जा रहा, मुख्य सेविका के पर्ची के अनुसार राशन वितरण कराया जा रहा, जिसका जिला कार्यक्रम अधिकारी से अनुमोदन नहीं लिया गया। साक्ष्य के रूप में लिपिक नितिन श्रीवास्तव का पत्र संलग्न है। इसी तरह बाल विकास परियोजना बलहा में भी लूट खसूट मची हुई है। हजार रुपया, कितने हजार रुपया प्रति केंद्र लिया जा रहा है। अतः आपसे अनुरोध है कि उपरोक्त शिकायत की जांच कराकर दोषियों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाए व सीडीपीओ और लिपिक राजू चंद्र को मिहिरपुरवा से हटाया जाए। तो इस तरीके से जिलाध्यक्ष सुनीता आर्या ने अपनी बहनों की समस्याओं को वहां पर कई बार उठाया, लेकिन उच्चाधिकारियों की उदासीनता अवहेलना के कारण बहनों का कहना है कि कोई भी कार्रवाई इस संबंध में नहीं की गई सिवाय लीपा पोती के। अब ऐसे में ये देख सकते हैं बाल विकास वही परियोजना मिहिरपुरवा वाले, उनका एक ये लेटर भी है जो कि उन्होंने भेजा है।
तो इस मामले में आप सबका क्या कहना है, कमेंट में अपनी राय देना। अभी हम मानदेय को लेकर के कुछ जिलों से बहनों ने और जानकारियां भेजी हैं, वो तो आपको दिखाएंगे। उससे पहले हिंदुस्तान में छपी एक खबर आप देख सकते हैं कि आंगनबाड़ी केंद्र के अंदर बिखरा है छत का जर्जर मलबा। तो आंगनबाड़ी सेंटर में किस तरीके से वहां पर टूट टूट करके सेंटर गिर रहे हैं और मलबे से बच्चों को हानि पहुंच सकती है। विभाग मरम्मत का कार्य तेजी पर करे या ध्वस्तीकरण के लायक सेंटरों को ध्वस्त किया जाए और नए सेंटर का निर्माण किया जाए। आंगनबाड़ी केंद्र की जर्जर छत का हिस्सा ढहा, फिलहाल एक बड़ा हादसा टल गया, लेकिन इन हादसों को कब तक टाला जाएगा, कब तक राम भरोसे चीजों को छोड़ा जाएगा। कानपुर देहात का मामला है। अकबरपुर ब्लॉक के भिखनापुर गांव के आंगनबाड़ी केंद्र का भवन काफी जर्जर है। मंगलवार को इस भवन की जर्जर छत का हिस्सा टूटकर नीचे गिर गया। संयोग था कि उस समय कोई बच्चा वहां मौजूद नहीं था। इससे बड़ी घटना बच गई और इसके बाद बच्चों को वहां से हटाकर पास में स्थित मंदिर प्रांगण के बरामदे में बिठाया गया। जिले के जर्जर स्कूल और आंगनबाड़ी केंद्र, इनके भवनों की अनदेखी से हादसे का खतरा बना हुआ है। पिछले दिनों मलासा ब्लॉक के बरौर स्थित प्राथमिक विद्यालय द्वितीय का जर्जर भवन ढह गया था। इसके बाद भी जिम्मेदार बेपरवाह बने हैं। मंगलवार को अकबरपुर ब्लॉक के भिखनापुर गांव के जर्जर आंगनबाड़ी केंद्र भवन के छत का एक हिस्सा टूट करके नीचे आ गिरा और इस केंद्र में उनचास बच्चे पंजीकृत हैं, लेकिन घटना के समय वहां बच्चे मौजूद नहीं थे। इससे बड़ा हादसा टल गया और वहां मौजूद आंगनबाड़ी और सहायिका जो ममता पांडे हैं, उन्होंने बताया कि भवन की दीवारों में जगह-जगह बड़ी-बड़ी दरारें हो गईं, जबकि छत का प्लास्टर टूटकर गिर रहा। कई बार प्रधान, पंचायत सचिव, विभाग के अधिकारी इन सबको अवगत कराया और उसके बाद भी हालात जस के तस हैं। मंगलवार दोपहर में हुई घटना के बाद बच्चों को पास में स्थित एक मंदिर के बरामदे में बिठाया गया। जिला कार्यक्रम अधिकारी ने जहां फोन ही नहीं उठाया, वहीं बाल विकास पुष्टाहार राज्य मंत्री ने कहा कि शासन ने जर्जर शिक्षण संस्थाओं के भवनों का कायाकल्प कराने के निर्देश दिए हैं। भिखनापुर में हुई घटना से डीएम को अवगत कराकर प्रभावी कार्रवाई कराने के लिए निर्देशित किया गया। तो देख रहे हैं कैसे जिम्मेदार जिम्मेदारियों से कतरा रहे हैं, कन्नी काट रहे हैं। अब ऐसे में आपने ये पूरा मैटर देखा। अब हम आपको दिखाने वाले हैं कुछ वो मैसेज जो अभी पीएलआई और अतिरिक्त मानदेय के कुछ और आए हैं, जिनके बारे में बहनों ने थोड़ा लेट जानकारियां ऑल इंडिया को भेजी हैं। आइए फटाफट देखते हैं। सुशीला बहन रायबरेली से 500 का मैसेज और इसके अलावा 1500 का भी मैसेज उनका आ गया। बीनेश सहारनपुर से 2000 रुपया उन्होंने कहा हमारे वहां आए। पूनम उन्नाव से इन्होंने भी अवगत कराया कि 1500 रुपया आए। और ये हैं शशि सीतापुर से, इन्होंने कुछ चीजें लिखी हैं, जैसे कि यहां पर आ, ये कुछ और अपना कहना चाहती हैं, आ, इनके वहां पर भी समस्या है। इनका कहना है कि सुधांशु भैया नमस्ते, मैं शशि मिश्रा हरगांव सीतापुर से, और यहाँ पर उनका कहना है कि नाराज मत होना, वार्ड पर लिख रही हूँ, कमेंट बॉक्स में नहीं जानती। वार्ड पर का मतलब है व्हाट्सएप पर वो कहना चाहती हैं। आपके सारे वीडियो देखती हूँ, अच्छा लगता है, सभी सूचनाएं पहले ही मिल जाती हैं। मेरे खाते में कल दो हज़ार रुपये आए हैं। भाई मैं बहुत परेशान हो गई हूँ, मेरे यहाँ नए सभासद हुए हैं, राशन बैठ करके बंटवाते हैं और उसके बाद पाँच हजार रुपया मांगते हैं, कहाँ से लाऊं पाँच हजार रुपया? तो बहन अगर आपके पास इसके बारे में कोई सबूत है तो ऑल इंडिया को आप भेज सकती हैं। बिना सबूतों के आप सब जानती हैं कि विभाग कोई कार्रवाई नहीं करता, सबूतों के बाद में भी कार्रवाई में लाले लग जाते हैं। तो ऐसे में अगर सबूत हैं तो ऑल इंडिया को भेज दें, अन्यथा आपका कहना सब व्यर्थ ही जाएगा। माया बहन फतेहपुर से 1500 प्लस 1500 इनके वहां आया, कुसुम गोंडा से 1000 आया, नंदा गोंडा से 1500 आया, अनीता प्रयागराज से उनके कई मैसेज हैं, 500 का है, 1000 का है और एक ये 1500 का है। शारदा देवी मैनपुरी से इनका भी 1500 का मैसेज, ममता श्रीवास्तव गोंडा से इनके भी कई मैसेज हैं, तारा कासगंज से 1500 इनके वहां आया, मीरा शाहजहांपुर से इन्होंने कहा कि 3000 प्लस 6000 प्लस 1500, देखिएगा मैं झूठ नहीं कहता, ऐसे ही है, 3000, 6000 और 1500। दरअसल इतने क्यों आए? इनका पीएलआई पिछले कुछ महीनों का बकाया होगा, वही पैसा एक साथ जोड़ करके आया है। और ये अनीता पटेल जिला अध्यक्ष रायबरेली से, उनका भी 1000 आया, उसके बाद उन्होंने कहा भैया आज 1500 फिर आए, तो 1000 भी आया, 1500 भी आया। कामनी कानपुर देहात से 1500 इनका भी आया। सुदामा देवी सुल्तानपुर से इन्होंने कई मैसेज भेजे हैं, नीचे लिखा है कि इस तरह से इनका भी पीएलआई आया। गीता सिंह है लखनऊ से, इनका भी आ गया है 1500। इसके अलावा विमला देवी कानपुर नगर से इनका भी 1000 और 1500 के मैसेज। कैसर जहां बस्ती से इनके भी कई मैसेज हैं, 1000, 2000 और 1500, इस तरीके से। देखिएगा मैं सरसरी नज़र में देख करके बता रहा हूं ताकि आपका टाइम बच जाए। ममता सिंह बांदा से और उनके वहां पर भी कई मैसेज हैं, 1000 के भी हैं और 500 के भी हैं, 1500 के भी हैं। ऐसे इसके अलावा देखिएगा ये वैशाली पांडे हैं सीतापुर से, इनके वहां पर भी आया है 1500, 500। इसके अलावा ये हैं एक कुसुम देवी और ये आती हैं उत्तर प्रदेश से, जिले से, जिले का नाम उन्होंने लिखा ही नहीं, खैर जो भी हैं, और इनका भी जो भी आया होगा। अब ये हैं शोभा रानी मेरठ से, इनका भी 1500 का मैसेज और आया, 1500 का पहले आया था, 3000 का भी आया था। इस तरह से सब आए हैं, उन्होंने लिखा भी है 1500, 3000, इस तरह से सब आए हैं। और 21 को भी 1500 आज आ गए। और इसके अलावा ये 500 का एक मैसेज, एक 2500 का, इस तरह से इनके भी एक बहन है जिनका नाम क्या है, प्रेम शीला मौर्य, और ये चंदौली जिले से आती हैं। इसके अलावा कुछ मैसेज और है, नीतू सरोज उन्नाव से आती हैं, 1500 का मैसेज इन्होंने भेजा है, 500 का भी पहले आया था। पुष्पा चौधरी बस्ती से इनके भी जो है एक दो मैसेज आए हैं, 1000 का, 500 का और 1500 का भी नीचे आ गया है। ऐसे मैंने कहा था धीरे धीरे सबके आ जाएंगे। मंजूश्री हैं मथुरा से, इनका भी 1500 का मैसेज, और एक और ये बहन है देवरिया से नी, नीता त्रिपाठी, इनका भी आया है हज़ार पाँच सौ इस तरह से और पंद्रह सौ। तो सबके धीरे धीरे सब आ गए। निर्मला जालौन से हज़ार पंद्रह सौ पाँच सौ इस तरह से सब इनके भी आ गए। रेखा मिर्जापुर से इनके भी आए हैं पाँच सौ हज़ार पंद्रह सौ इस तरह से। और सुमन देवी बांदा से इनका भी पाँच सौ हज़ार पंद्रह सौ। आशा मिश्रा बाराबंकी से इनका भी सब आया है। और फिलहाल मैं एक बात कहना चाहूँगा कि इंतजार कर लीजिएगा, पैंतालीस सौ भी जल्द आ जाएंगे। विमला है बांदा से पाँच सौ का इनका भी आया, हज़ार का आया, पंद्रह सौ का आया, इस तरह से आए। संगीता यादव सहारनपुर से पाँच सौ, पंद्रह सौ, दो हज़ार इस तरह से सब आया। अब इन्होंने देखो लिखा था पाँच सौ नहीं, ये पाँच हज़ार है, ये वही वाली बहन है। आ, देखो इनका भी पीएलआई आया है। उन्होंने कहा है भैया जी ये हमारा मतलब पुराना नहीं है, मतलब पिछला बकाया पीएलआई है, जून महीने से इनका मानदेय जून वाला जो भी अतिरिक्त मानदेय और मानदेय पीएलआई है, और बाकी उसके पहले का भी इनका जो बकाया था जनवरी से जून तक का पीएलआई वो भी लग करके आ गया। तो इस तरीके से ये सब बहनें थी और मानदेय की भी जानकारी आपने देखी। आज शाम के इस वीडियो को यहीं रखते हैं, अगले सुबह की खबरों में आपको फिर मिलते हैं। धन्यवाद।